इस बार का लोकसवा चुनाव राहुल गांदी या नरिंदर मोदी नहीं ये चुनाव किसी विचारदारा को बचाने, बनाने के लिए नहीं बलकि 2019 का चुनाव बारत का वविश्यत तेय करेगा इस बार का लोकसवा चुनाव ये तेय करेगा कि बारत किस दिशा में आगे पिछले 5 सालों को देखते हैं तो दुख होता है। ये बात सैम पित्रोदा ने मीडिया से बातचित के दौरान कही। उसके उल्ट अभी भी 24 लाग सरकारी पोस्टें खाली हैं। सैम ने कहा कि ना यूबाओं को रोजगार मिला ना किसानों को जित मूल्या। पिछले 5 सालों में एक भी स्मार्ट सिटी का निर्मार नहीं हो सका है। उन्होंने कहा कि आज भाजपा पूरे पाकिसान को हमारा दिया जाएगा। पिछले 5 चरणों के हाल को देखकर पियमोदी बॉकलाट में उलूल जूल ब्यान दे रहे हैं। वहीं डिस्टल केंपेन पर सैम ने कहा कि ये मनमोहन सरकार की देना है जिसका क्रेडिट पियमोदी लेने की जुगत में लगे हुए हैं। सबसे बड़े जुगत में लोगे हैं। कि अब कर ऐसा बताया कि जाजीर गांदी कि नेवी के भज्ये पे नकसी पेड़ूर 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 यह भी जूठ है वो भी जूठ है फगेड़ बार नहीं से हमें पांच साल का हिस्दा दीजिए कि अब कर दीजे आपने इतना पैसा खरच किया है पाल्पू है सरकार को और मुदी जी पुट को परच कर देशे है इसका पैसा है आप ऐसा क्यों खरच करता है आपके पास एक प्रोग्राम है सेव गर्ड चाहिए उसमें से आदा मजएद का पैसा आपने एडर्टाइजमें लगाया है और सेव गर्ड चाहिए और लोग बोलते हैं बड़ा अच्छा हो रहा है और हमें खहते हैंगा आप लोगों ने क्यों क्यों प्रोमोशन दी कि पूली करुछ जो आप सोफेड़ों एसमें गर्ड़ाटन द्सकत्राइजमें लेडर्टा जाएफ्टाइई रडर्टा करुछ एल्रूब यद्ग्टाइजमें आप एगेश्टाइज प्रुछ प्रोगों अवडदाइज ने भी किलिए तुम किलिए टुम करो ओंपकिलिए। भी ज़ी धायर किलिए। भी बंपर घिना। भी ध्याएं किलिए त्यूट पुर्ट आपको कर दोड़ें।